हेलो गाइज वेल्कम एक टो माई टूप चैनल या डॉटर मंग सक्सान तो आज के इस वीडियो में हम बात करने बाले हैं कि बाई बन प्लस नोट टू एक बन प्लस की काफी यहाँ पर फैमस सीरीज है और उसके अंदर गाइज गैल्लिया अप्डेट हमें देखने को मिला है यहाँ पर एक पॉपप आ रहा है गैल्री अप्लिकेशन को ओपन करने के वाद और यहाँ पर लिखा हुआ है न्यू वर्जन डिटेक्ट यहाँ पर अप्टेट और कैंसल की दो बटन आ रहे है और वर्जन है इसका 14.11.7 तो गाइज अभी हम सबसे पहले बैक जाते हैं औ हमारा एप्लिकेशन उस पर जाके लॉंग प्रेस करके और इंफोमिशन चेक करते हैं कि हमारे पास कौन सा है तो हमारे पार जो करेंट वर्जन निकल कर आ रहा है वह 13.3.80 का यहाँ पर है तो गाइज बेसिकली यह अपडेट मैंने कि आप लोगों को पहले भी पताया है कि भाई जो OTA updates रहते हैं OnePlus के उसके अंदर internal updates यहाँ पर OnePlus प्रोवाइड करता रहता है आप लोगों को तो आप लोगों को यहाँ पर आज देखी रहे हैं live कि internal updates यहाँ पर आते रहते हैं OnePlus Mobile phones के लिए तो गाइज अभी हम इसको फटाफट से update कर लेते हैं यह update करने के लिए गा अब तक मैं आपको एक चीज़ बता दूँ आपके पास कोई भी update आता है चाहे फिर वो OTA update हो यह software update हो तो guys आप लोगों को यह mind में set करना है कि उसके अंदर अगर आपको only security page provide कर रहा है तो guys मैं आपको बता दूँ उसके साथ साथ आपको internal update भी 110% देखने को मिलेंगे चाह फिर battery performance को लेकर हो सकता है या mobile की performance को लेकर हो सकता है XYZ ओई भी हो सकता है क्योंकि वो internal updates है guys कई बार OnePlus उसको बाद में भी provide करता है जैसे कि अभी आप लोगों को देख सकते होंगे यहाँ पर अभी OnePlus के पास new OTA update नहीं आया app.48 के बाद OnePlus Note 2 के अंदर लेकिन फिर भी यहाँ पर internal update हमारे पास आ चुका है और गाईज यह देख लिए डाउनलोड हो नहीं वाला है करीबन इसके बाद कि यह automatically यहाँ पर install हो जाएगा और आपके सामने एक नया gallery app बनकर निकल कर आएगा देखिए मैं आपको दिखा देता हूँ तो गाईज अभी आप लोग देख पा रहे होंगे यहाँ पर फुली डाउनलोड हो चुका है और installed भी हो चुका है जब मैंने gallery को एक बार open किया तो वह crash हुआ that means वह install हो रहा था और अभी आप देख सकते हैं एक new UI interface आपके सामने आ चुका है यहाँ पर आपको year, month, days और all का option filters आपको देखने को मिलेगा year wise देखना चाते हैं तो year wise, day wise देखना चाते हैं, day wise, month wise देखना चाते हैं तो month wise आपको इस तरह से filters यहाँ पर देखने को मिलने वाला है तो guys बाकी और अपडेट्स रहेंगे इसके अंदर quality के अंदर हो क्या changes आए वो मैं आगे आने वाली वीडियो में आपको बताता तो guys आज के इस वीडियो में बसे नहीं मिलता हूं बहुत जल ऐसी किसी next टेश्टिंग वीडियो साथ तब तक लिए दोस्तों, good bye